नमस्कार दर्शकों, मैं हूं प्राची और आपका स्वागत है आज के हमारे नए हेल्थ सेगमेंट में। और आज हम एक और नए टॉपिक पे बात करेंगे और वो है screen time और Eye Health Digital Age में महिलाओं की दृष्टि की रक्षा करना। आजकल के digital age में हर किसी का जीवन स्क्रीनों के साथ जुड़ा हुआ है। Digital age ने हमारे जीवन को कई तरीकों से प्रभावित किया है और इसका असर हमारे स्वास्थ्य पर भी पड़ रहा है। हर किसी की जिंदगी में screen time की वृद्धि हो रही है। स्मार्टफोन्स, कंप्यूटर्स, टैबलेट्स, टीवी और अन्य इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस हमारे दिनचर्या का महत्वपूर्ण हिस्सा बन गए हैं। भले ही ये डिवाइसेस हमारे जीवन को आसान करने में मदद कर सकती है, पर वो अपने साथ आंखों के स्वास्थ्य को भी प्रभावित कर सकते हैं, खासकर महिलाओं को। स्मार्टफोन्स, लैपटॉप्स, कंप्यूटर्स वगैरह के साथ समय बिताना आम बात हो गई है। इसके साथ ही वर्क फ्रॉम होम की बढ़ती प्रकृति ने और भी अधिक screen time का उपयोग किया है। ये एक चुनौती है क्योंकि लंबे समय तक स्क्रीन पर ध्यान देने से आंखों को कई प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। जब हम दिन भर स्क्रीनों पर नजर रखते हैं तो हमारी आंखों को बहुत अधिक तनाव का सामना करना पड़ता है। ये तनाव आंखों की मांसपेशियों को कमजोर कर सकता है और नजर कमजोर होने लगती है। स्क्रीनों के साथ आने वाली ब्लू लाइट भी आंखों के लिए हानिकारक हो सकता है। इसका असर नींद की समस्याओं पर भी पड़ सकता है, जिससे आंखों के स्वास्थ्य पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। महिलाएं खासकर अपनी आंखों का ख्याल रखने के लिए सतर्क रहनी चाहिए, क्योंकि वो आमतौर पर पुरुषों की तुलना में अधिक screen time बिताती हैं। तो आइए इस सेगमेंट में हम देखेंगे कि screen time कैसे आंखों के स्वास्थ्य को प्रभावित कर सकता है और महिलाओं को अपनी दृष्टि की रक्षा करने के लिए कैसे सजग रहना चाहिए। पहला, नियमित आंखों का विश्राम। नियमित आंखों का विश्राम महत्वपूर्ण है। लंबे समय तक स्क्रीन पर देखने से आंखों के लिए नुकसान हो सकता है, इसलिए हमें अपनी आंखों को बचाने के लिए नियमित विश्राम देना चाहिए। हर 20 से 30 मिनट में एक बार आंखों को स्क्रीन से दूर देखकर अन्य चीज़ों की ओर देखने से आंखों को आराम मिलता है और ये अल्कोहलिक डेबिलिटी को कम कर सकता है। ये सामान्य आंख की देखभाल का महत्वपूर्ण हिस्सा है जो हमारी दैनिक डिजिटल लाइफस्टाइल में स्वस्थ रहने में मदद कर सकता है। दूसरा, blue light filter. Blue light filter का उपयोग स्मार्टफोन्स और कंप्यूटर्स पर करने से हम अपनी आंखों को ब्लू लाइट के हानिकारक रे से बचा सकते हैं। इस फिल्टर का उपयोग करने से आंखों के साथ होने वाले तनाव को कम किया जा सकता है, जो दिन भर स्क्रीन के सामने बिताने के बाद आमतौर पर होता है। ब्लू लाइट फिल्टर का प्रयोग करने से सुबह और रात को भी आंखों का स्वास्थ्य बना रह सकता है, जो हमारी जीवन शैली के निरंतर बदलते पहलुओं के साथ अनुकूलित हो सकता है। तीसरा, दूरी बनाए रखना। स्क्रीन से थोड़ी दूरी बनाए रखने का मतलब है कि हमें अपनी आंखों को स्क्रीन से कुछ दूर रखने का प्रयास करना चाहिए। ये आंखों की मेहनत को कम कर सकता है और आंखों के संतुलन को बनाए रख सकता है। जब हम बिना रुके स्क्रीन को देखते रहते हैं तो हमारी आंखें थक जाती है और हमारा दृष्टिकोण दुरुपयोगी हो जाता है। इसलिए स्क्रीन के साथ सावधानी बरतना हमारे दृष्टिकोण और आंखों के स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है।
चौथा, रोजाना का जांच परीक्षण। रोजाना का जांच परीक्षण का महत्व अत्यधिक है। आपकी आंखों के स्वास्थ्य का संरक्षण बहुत महत्वपूर्ण है और नियमित रूप से आंखों की जांच करवाने से आप अकेले आने वाली समस्याओं को पहचान सकते हैं। इसलिए डॉक्टर से सलाह लेना और उनके सुझावों का पालन करना अत्यंत महत्वपूर्ण है। आपके आंखों के स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए इस आदत को अपनाना आपके लिए और भी बेहद फायदेमंद साबित हो सकता है। Digital age में screen time का सही प्रबंधन महत्वपूर्ण है, खासकर महिलाओं के लिए जिनकी दृष्टि को डिजिटल स्क्रीनों के प्रयोग से आने वाले तनाव का सामना करना पड़ सकता है। महिलाएं screen time के मैनेजमेंट के माध्यम से अपनी आंखों की देखभाल कर सकती हैं। यदि वो उपरोक्त सुझावों का पालन करती हैं तो वो अपने आंखों के स्वास्थ्य को बेहतर बना सकते हैं और दृष्टि की रक्षा कर सकती है। Screen Time और आंखों के स्वास्थ्य के बीच संबंध है और महिलाएं अपनी दृष्टि की देखभाल के लिए विशेष ध्यान देने की जरूरत है। सही आंखों की देखभाल, screen Time को मैनेज करना और आंखों की नियमित जांच करवाना आपके आंखों को स्वस्थ और सुरक्षित रखने में मदद कर सकता है। इसलिए digital age में भी महिलाएं अपनी दृष्टि की रक्षा करने के लिए सजग रहें और उपयुक्त कदम उठाएं। ऐसे ही कुछ यूनिक हेल्थ टिप्स और एक हेल्थी लाइफस्टाइल पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और Subscribe करें।